नमस्कार दोस्तों, AUTO ELECTRICIALINFORMATION चैनल पे आपका सबका स्वागत है। आ, ये COBINATION स्विच है मिंडा कंपनी का, SONALIKA और MITSUBISHI जो छोटा स्मॉल TRACTOR आता है इसका ये COBINATION स्विच है। इसमें एक ही स्विच में इसका हेडलाइट, पार्किंग, हॉर्न और इंडिकेटर इसमें इंस्टॉल रहता है। ये इसमें ये मिंडा कंपनी में आता है, इसका ये पार्ट नंबर है। इसका रिपेयरिंग वगैरह कोई चांसेस वगैरह नहीं है, मगर इसमें आज इस वीडियो में इसका CONNECTION कौन कौन सा CONNECTION इसमें आता है ये देखेंगे। ये आपको इसका थोड़ा सा नॉलेज देता हूँ। इसमें ये हॉर्न बटन है इसमें ऊपर के साइड में, और इसमें नीचे के साइड जो पीला नॉब दिया हुआ है इसमें पार्किंग, और आगे लो बीम, हेडलाइट का लो बीम, और इसमें हेडलाइट का हाई बीम इस पे चलता है। और नीचे के साइड में रेड कलर का जो नॉब दिया हुआ है ये साइड इंडिकेटर का दिया हुआ रहता है। बीच में ऑफ पोजीशन है, ये लेफ्ट साइड, और आगे इसमें राइट साइड का इंडिकेटर इसमें रहता है। तो इसमें आज पूरा इसका वायरिंग कैसे चेक करने का, कौन सा वायर किसका है, इस वीडियो में पूरा देखने वाले। इसका टेस्टिंग भी कैसे होता है ये भी देखेंगे। इसमें पूरा टोटली दस पिन आता है। ये दस पिन कौन कौन से वा इसका रहता है ये पूरा इस वीडियो में देखेंगे। अलग अलग सा कलर कंपनी ने इसमें दिया हुआ रहता है, इस पर कोई भी आपको जानकारी नहीं रहती। तो इसको कौन कौन सा कलर किसका रहता है स्टेप बाय स्टेप इसका पूरा अपन आसान तरीका इसमें देखने वाले। ये मैंने टेस्ट लैम्प लिया हुआ है एक बारह वोल्ट बैटरी, और इसमें अपन चेक करने वाले। multimeter से भी अपन चेक कर सकते हैं कंटिन्यूटी टेस्टर पे, मगर इसे थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है आपको समझने के लिए, इसलिए मैं ये आपको टेस्ट लैम्प से इसको समझने। इसको मैंने बैटरी का पॉजिटिव पिन एक लिया हुआ है, एक, एक, एक नंबर ही पिन पे इसका मैंने लगा हुआ है। कोई भी पिन को लगा सकते हैं। पहले अपन इसका हॉर्न का CONNECTION ढूंढेंगे कौन सा रहता है। तो इसके लिए मैंने टेस्ट लैम्प का जो ग्राउंड है मेरे हाथ में रेड कलर में पिन में, अपन इसका हॉर्न का CONNECTION ढूँढने वाले। हॉर्न को एक इग्निशन का सप्लाई जाता है और आउटपुट इस हॉर्न का बटन पुश करेंगे तो आउटपुट निकलता है। तो इसका कंटिन्यूटी चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप, एक पिन को एक एक पिन को अपन को इसका चेक करना है। एक वायर को इसका कंटिन्यूटी आ जाता है।
पूरा स्टेप एक एक बार एक एक पिन को बारकाई से चेक करना है। इसमें कोई भी कंटिन्यूटी नहीं आया हुआ है तो इसको पिन अपन चेंज करेंगे। ये सेकंड नंबर पिन पे इसका पॉजिटिव सप्लाई बैटरी का मैंने दिया हुआ है। हॉर्न बटन में पुश कर रहा, पुश किया हुआ है मैंने। और स्टेप बाय फिर एक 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 करके सब पिन को चेक करना है। ऊपर के साइड में छः पिन आया हुआ है, नीचे के साइड में चार पिन रहता है। इसका स्टेप बाय स्टेप एक एक पिन से बारकाई से चेक करेंगे। एक पिन को इसका कंटिन्यूटी आना चाहिए। ये देखो, ऊपर के साइड में जो पॉजिटिव सप्लाई दिया हुआ है उसके नीचे के साइड को जो पिन है इसका कंटिन्यूटी आया हुआ है। आगे के पिन को भी चेक कर सकते हैं, क्योंकि अंदर का फंक्शन, स्विच के अंदर का फंक्शन किसी को पता नहीं रहता। ये ऊपर का साइड का, नीचे के साइड का इसमें आठ नंबर का पिन नीचे के आउटपुट निकलता है। ये पिन निकल, ये जो पिन है ये हॉर्न को सप्लाई प्रोवाइड करता है। इसके लिए मैंने ये नीला वायर इसमें आपको समझने के लिए एक नीला वायर, नीले पे लाल पट्टा इसमें वायर लगा हुआ है। ये दोनों हॉर्न का वायर हो गया है। नेक्स्ट जो वायर है अपन इसका हेडलाइट का और पार्किंग दोनों अपर ऊपर और पार्किंग का वायर इसमें ढूँढने वाले। तो इसमें मैंने ट्रायल बेस पे एक नंबर पिन पे इसका पॉजिटिव सप्लाई बैटरी का दिया हुआ है। अपन आप लोग कहा भी कोई भी पिन को पॉजिटिव सप्लाई दे के चेक कर सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं। ये मैंने इसका पार्किंग का स्विच ऑन किया हुआ है। एक फुट ये इसमें इनपुट जाएगा पॉजिटिव और एक आउटपुट इसका पार्किंग का बाहर निकलेगा। तो स्टेप बाय स्टेप इसका एक एक पिन को अपन कंटिन्यूटी टेस्टर लगा के चेक कर रहे हैं। पूरे बारकाई से एक एक पिन को टोटली चेक करना है। इसमें एक कंटिन्यूटी सप्लाई आना, आना चाहिए। इसमें कोई भी कंटिन्यूटी सप्लाई नहीं आया हुआ तो फिर इसको पिन अपन चेंज करेंगे। ये बैटरी का पॉजिटिव सप्लाई मैंने ये अभी तीन नंबर पिन पे इसमें लगाया हुआ है।
फिर बार कैसे इसको स्टेप बाय स्टेप एक एक पिन को चेक करेंगे। पार्किंग का स्विच ऑन है, ये देखो ऊपर के साइड में पाँच नंबर का पिन को ये सप्लाई कंटिन्यूटी दिखाया हुआ है, यानी ये पार्किंग का ये आउटपुट का पिन है। नीचे के पिन को भी चेक करेंगे क्योंकि अलग-अलग सा फंक्शन रहता है। सब पिन को, बचा हुआ पिन को स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे, किसी को भी कंटिन्यूटी सप्लाई नहीं आया हुआ, खाली पाँच नंबर पिन को इसका कंटिन्यूटी सप्लाई आया हुआ है। तो इसके लिए मैंने ये वाइट कलर का पिन लिया हुआ है वायर। इसमें आपको समझने के लिए ये कंपनी का अलग वायरिंग में अलग-अलग सा कलर रहेगा, मगर आपको समझने के लिए ये मैं अलग-अलग कलर यूज़ कर रहा हूँ। इसमें ये पार्किंग का वायर, वाइट कलर का वायर मैंने लिया हुआ है। अब इसका नेक्स्ट प्रोसीजर जो है, इसका हेडलाइट का अपन लो बीम चेक करने वाले। पॉजिटिव सप्लाई वैसे ही रखना है इसका, लाल पे पीला पट्टा ये पॉजिटिव पिन अपन ने दिया हुआ है। हेडलाइट का लो बीम मैंने स्विच ऑन किया हुआ है। स्टेप बाय स्टेप फिर एक बार सब पिन को इसका कंटिन्यूटी चेक करेंगे। एक नंबर पिन पे चेक किया हुआ मैंने, ऊपर के साइड में छः नंबर पिन को भी चेक किया हुआ है। ऊपर के साइड में छः नंबर पिन पर इसका कंटिन्यूटी दिखाया हुआ है। ये देखो, ये इसका नीचे के साइड को पिन को भी चेक करना है, बचा हुआ पिन सबको चेक करना है, मगर एक ही वायर को इसका कंटिन्यूटी दिखाएंगे। छः नंबर पिन पे इसका लो बीम का कनेक्शन आया हुआ है। इसके लिए मैंने लाल पे नीला पट्टा का वायर इसमें लगाया हुआ है। अभी इसका पार्किंग और लो बीम का वायर इसमें अपने को पता लगा हुआ। इसका अभी स्विच को मैंने हाई बीम के भी किया हुआ है। अपन इसका हाई बीम का कनेक्शन इसमें अभी ढूंढने वाले। स्टेप बाय स्टेप नीचे के साइड के पिन, दो पिन पूरा पिन चेक करने वाले। ऊपर के साइड में बीच में का भी पिन चेक किया हुआ है मैंने। ये हॉर्न का वायर का पिन निकल जाता है, इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे। ऊपर के एक नंबर पिन को भी चेक किया हुआ है, नीचे सात नंबर पिन पे भी इसका सप्लाई चेक किया हुआ है।
दस नंबर पिन पे इसका कंटिन्यूटी दिखाया हुआ है, दस नंबर यानी लास्ट का जो पिन है ये इसका हाई बीम का पिन ये इसमें है। अभी इसका हेडलाइट अपर डिपर और पार्किंग का कनेक्शन पूरा समझ में आएगा। ये लाल पे पी, पीला पट्टा ये इग्निशन का सप्लाई इसमें जाता है। ये नीले वायर पे इसका हाई बीम, सफ़ेद पे पार्किंग और लाल पे नीला पट्टा इसका लो बीम। इसका हेडलाइट और पार्किंग का पूरा कनेक्शन हो गया है। अभी इसका इंडिकेटर का कनेक्शन अपन चेक करने वाले। इंडिकेटर के लिए इसका फ्लैशर का इसमें एक आउटपुट जाता है स्विच के अंदर और दोनों साइड इंडिकेटर का आउटपुट इससे बाहर निकलता है, यानी तीन वायर का इसका पूरा कनेक्शन रहता है। ये हॉर्न का पिन निकल जाता है बारी बारी में, तो इसको मैंने ठीक से लगाया हुआ है। अभी मैंने ये ग्रे कलर का इसका इसको बैटरी का पॉजिटिव सप्लाई इसमें पिन को लगाया हुआ है। अब आज इसका फ्लैशर का अपन कनेक्शन इसमें बाहर निकलने वाले, इसको मैंने बैटरी का पॉजिटिव सप्लाई दिया हुआ है। इसे एक इनपुट जाएगा और दो आउटपुट इससे इंडिकेटर का बाहर निकलेगा। स्टेप बाय स्टेप एक मैंने इंडिकेटर का लेफ्ट साइड का इंडिकेटर का स्विच ऑन किया हुआ है। स्टेप बाय स्टेप इसका एक एक पिन बचा हुआ चेक करेंगे। तो नीचे के साइड में नौ नंबर पिन पे इसका कंटिन्यूटी दिखाया हुआ है। अभी नीचे के साइड में सात नंबर पिन पे भी इसका कंटिन्यूटी चेक करेंगे, इस पे कोई कंटिन्यूटी नहीं आया हुआ है। तो इसको अभी क्या करेंगे, ये नौ नंबर पिन को मैंने इंडिकेटर का लेफ्ट साइड का इंडिकेटर का आउटपुट निकलता है, इसके लिए मैंने ये पीला वायर को पिन या लगाया हुआ है। दूसरा को भी कंटिन्यूटी चेक करेंगे, मगर किसी को कंटिन्यूटी बिल्कुल नहीं आएगा। दो ही पिन बचा हुआ है अभी। तो इसका स्विच को अभी क्या करेंगे, राइट साइड के पोजीशन पे रखेंगे और फ्लैशर का जो आउटपुट दिया हुआ है वैसा रखना है और दो पिन बचा हुआ इसका कंटिन्यूटी चेक करेंगे। ये देखो नीचे के साइड में इसका एक पिन को इसका कंटिन्यूटी आया हुआ है।
इसके लिए मैंने ये सफ़ेद पे हरा पट्टा वायर लगाया हुआ है। ऊपर के साइड में एक इसका पिन है वाला गया, तो चार नंबर का ऊपर के साइड में इसका ये पिन है। तो इसको मैं ये राइट साइड का इंडिकेटर का वायर इसमें आउटपुट निकलता है। अभी इंडिकेटर का ये तीन वायर पूरा हो गया है, पीला, सफ़ेद पे हरा पट्टा और ग्रे कलर का इसका फ्लैशर का इसमें आउटपुट। फिर एक बार आपको चेक करके दिखाता हूँ। इंडिकेटर का लेफ्ट साइड में ये देखो इसका कंटिन्यूटी आएगा, बीच में ऑफ रखेंगे तो कोई भी कंटिन्यूटी इसमें बिल्कुल भी नहीं आएगा। ये देखो इंडिकेटर का ये तीनों वायर हो गया है। इसमें ये फ्लैशर यूनिट का जो आउटपुट निकलता है ग्रे कलर में इसमें जाता है और दो इंडिकेटर का सप्लाई बाहर से बाहर निकलता है चीज़ ऑन करने पे। अभी ये पूरा कनेक्शन आपको समझ में आया रहेगा। दो हॉर्न का वायर है, चार हेडलाइट पार्किंग और अपर डिपर का। अभी खाली इसका एक पिन बचा हुआ है। ये किसका है? ब्लैक कलर में जो पिन है ये इसका ग्राउंड आता है। ये ग्राउंड किसका आता है आपको दिखाता हूँ कि ये ग्राउंड किसका किस लिए रहता है। इसके लिए मैंने ये ब्लैक कलर में इसका पिन को ये ब्लैक कलर वायर लगाया हुआ। अभी इसका चेक करेंगे। हेडलाइट को इग्निशन का सप्लाई जो जाता है स्विच को, उसको मैंने पॉजिटिव सप्लाई दिया हुआ है। बहुत लोगों को इसका एक कनेक्शन बिल्कुल पता नहीं लगता जल्दी, मगर ये किसका रहता है, इसके अंदर का नाइट नाइट मोड पे इसका अंदर के साइड पार्किंग का लाइट इसमें अंदर के साइड में जलता है। एलईडी बल्ब रहता है इसमें। ये स्मॉली जो पांड्रा वाइट कलर इसमें सिंबल दिया हुआ है, इसमें ये अच्छे नाइट को साफ-साफ दिखाई देता है। ये देखो इसमें अंदर का साइड दिखाने की कोशिश करता हूँ। दिन में ये ज़्यादा दिखेगा नहीं, पर नाइट मोड पे इसे शार्पली ये देखो इसका अंदर के साइड में वाइट कलर का एलईडी बल्ब जलने लगता है। तो ये इसका ग्राउंड रहता है। ये पार्किंग लाइट ऑन करेंगे तभी इसका ये एलईडी बल्ब इसके अंदर का जलता है। ये इसका ग्राउंड रहता है। पूरा दस वायर का कनेक्शन कैसे कैसे चेक करने का इसको वीडियो में आपको बताने की कोशिश किया हो। ये चार वायर इसका पार्किंग, हेडलाइट, अपर डिप्पर और इग्निशन का सप्लाई। इसमें एक इग्निशन का, हॉर्न का और एक आउटपुट का, तो ये तीनों इंडिकेटर का और ये इसके अंदर का जो पार्किंग है इसका ग्राउंड। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you for watching.